हमारे साथ जुड़े रहने के लिए Gyan Tube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल आइकन को दबाना मत भूलिए। क्या आप भी अपने फ़ोन में किसी भी ऐप को hide करना चाहते हैं? क्या आप जानना चाहते हैं कि फ़ोन में हम किसी भी ऐप को कैसे छुपा सकते हैं? तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। हेलो नमस्ते, मेरा नाम है सनोज। तो चलिए इसे देखने के लिए चलते हैं हम अपने फ़ोन पे। सो, यहाँ पर अब हम अपने फ़ोन पे हैं और यहाँ पे हमें जो है अपने ऐप्स पे ऐप्स को जो है hide करना है अपने फ़ोन में, तो वो हम कैसे कर सकते हैं यही हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। देखिए यहाँ पे कोई भी ऐसा सेटिंग्स नहीं होता है जहाँ से हम hide कर सकते हैं, लेकिन एक तरीका है जिससे हम अपने ऐप को hide कर सकते हैं, बिल्कुल छुपा सकते हैं। तो चलिए यही तरीका देख लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में सेटिंग्स पे जाना है। यहाँ पे सेटिंग्स आपको फ़ोन में मिलेगा, सेटिंग्स पे क्लिक करके हमें सेटिंग खोलना है और यहाँ पे अब आपको नीचे जाना है। थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको प्राइवेसी का एक ऑप्शन मिलेगा। देखिए हर फोन में अलग अलग सिस्टम होता है, अलग अलग फीचर होता है, तो ऊपर नीचे आपको कहीं से भी ये प्राइवेसी का ऑप्शन आपको खोज लेना है और ये प्राइवेसी पे क्लिक करेंगे। प्राइवेसी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे अब आपको नीचे आना है और नीचे आपको एक ऐप लॉक का ऑप्शन मिलेगा। ये ऐप लॉक का ऑप्शन आपको प्राइवेसी के बाहर भी मिल सकता है, ऊपर नीचे हो सकता है। तो आपको मैंने फिर पहले भी बताया कि कुल मिला के आपको ऐप लॉक तक पहुंचना है अपने फ़ोन में। ऐप लॉक ढूंढ के आपको ऐप लॉक तक पहुंचना है। अगर यहाँ से अगर आपको ऐप लॉक नहीं मिल रहा है तो मैं आपको एक और तरीका बता रहा हूँ। यहाँ पे यहाँ पे आपको सेटिंग्स में ऊपर में एक सर्च का ऑप्शन दिखाई देगा। ऊपर में सर्च अगर है तो यहाँ पे आपको टाइप करना है ऐप लॉक। ऐप लॉक जैसे ही टाइप करेंगे यहाँ पे नीचे आपके सामने ऐप लॉक आ जाएगा और इस पे क्लिक करते ही आपका ऐप लॉक खुल जाएगा। अब यहाँ से आपने जो भी पासवर्ड लगाया हुआ है वो यहाँ से आपको टाइप करना है, अपने ऐप लॉक को खोलना है। खोलने के बाद अब यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे ऐप लॉक का नीचे ऑप्शन आ रहा है, इस पे हमें क्लिक करना है। और अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एप्लीकेशन है उसे लॉक करने के लिए हमें यहाँ पे बताया जा रहा है। तो यहीं से हम जो है अपने एप्लीकेशन को hide करेंगे। इसी के अंदर हमारा जो hide करने का ऑप्शन होता है। तो यहाँ पे जिस जिस एप्लीकेशन का आपको hide करना है उसे आपको सिलेक्ट करना है। जैसे मुझे व्हाट्सएप को hide करना है, फ़ोटोज को hide नहीं करना है, मैसेज को भी hide कर देते हैं, फेसबुक को छोड़ देते हैं। जैसे ये मैंने दो एप्लीकेशन सेलेक्ट किया, नीचे जाते हैं क्रोम को hide करते हैं। ये मैंने तीन एप्लीकेशन को सिलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे आपको लॉक पे क्लिक करना है, लॉक करेंगे और अब यहाँ पे ये बोल रहा है कि आपका जो ये तीन एप्लीकेशन है ये अब लॉक होगा, तो यूज पे क्लिक करना है और ये लॉक हो गया। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, जैसे मैंने क्रोम को hide किया था, अब इस पे हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेगा hide होम स्क्रीन आइकन। तो यहाँ से आपको इसे इनेबल कर देना है। बस इनेबल करने के बाद अब यहाँ पे सबसे पहले तो आपको सेटिंग करने के लिए बोलेगा, अगर इससे पहले आपने नहीं किया है तो सेट एक्सेस नंबर पे हमें क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक नंबर चूज करना है, हैज और नंबर करके। तो जैसे मैं hash one two three hash, ये मैंने नंबर सेलेक्ट कर लिया। अब इसी नम ये नंबर आपको हमेशा याद रखना है क्योंकि इसी नंबर से आप अपने एप्लीकेशन को एक्सेस कर पाएंगे। तो ये मैंने नंबर डाल दिया, ऊपर में डन पे क्लिक करना है। डन पे क्लिक करने के बाद ये कुछ स्टेप्स बता रहा है, तो यहाँ पे नीचे डन का ऑप्शन है, इस पे क्लिक करना है। और अब हमारा जो ऐप है क्रोम, वो अब पूरे तरीके से hide हो चुका है। अब मैं किसी दूसरे एप्लीकेशन को hide कर देता हूँ। जैसे मैंने एक और लॉक लगाया था व्हाट्सएप में, ये मेरा व्हाट्सएप है, व्हाट्सएप पे क्लिक किया और इसे भी हम hide पे क्लिक करके इसे भी हम hide कर देते हैं। hide किया, ये भी hide हो गया। Then उसके बाद मैंने मैसेज में एक लगाया था, तो मैसेज यहाँ पे है, यहाँ पे क्लिक करते हैं और वापस से हम यहाँ पे hide कर देते हैं। जो भी एप्लीकेशन आपको यहाँ पे hide करना है बस उसे आपको क्या करना है, यहाँ से सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको सबसे पहले तो इसका जो प्राइवेसी है ये आपको ऑन करना पड़ेगा, ऐप लॉक। उसके बाद यहाँ पे hide का ऑप्शन आ जाएगा नीचे, यहाँ पे hide पे क्लिक करके इसे ऑन कर देंगे। और ये सारे एप्लीकेशन जो मैंने अभी hide किया है वो अब हमारे फ़ोन से hide हो चुका है। बस यहाँ से अब हम इसे कट कर देते हैं और अब हमारे फ़ोन में आप देख सकते हैं बहुत सारे एप्लीकेशन यहाँ से गायब हो चुका है क्योंकि मैंने hide कर दिया है। देख सकते हैं ना मैसेज दिख रहा है ना क्रोम दिख रहा है, सभी के सभी hide हो चुका है। अब इसे हमें ओपन कैसे करना है, देखिए ओपन करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे ध्यान से देखना है, डायलर ओपन करना है, जहाँ से आप कॉल लगाते हैं। डायलर को ओपन करेंगे। ओपन करते ही यहाँ पे ये इस तरह से आ गया। अब यहाँ पे हमें क्या टाइप करना है, हैश, और जो मैंने नंबर सेलेक्ट किया था वन टू थ्री और वापस से हैश। जैसे ही टाइप करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं जि, जितने भी मैंने एप्लीकेशन hide किया हुआ था वो यहाँ पे अब आ चुका है। ऊपर में हिडन ऐप्स लिखा हुआ है और हमारे सारे hide एप्लीकेशन आ चुका है। अब यहाँ से हम इसे ओपन कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे ये कीप नोट्स ओपन करता हूँ तो ये इस तरह से ओपन हो गया, देख सकते हैं। वापस से मैं इसे काट दूंगा, वापस से बैक हो गया, कट गया। तो इसी तरह से आप जो है एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हैं। आपको डायलर ओपन करना है, जो आपके नम, अपने नंबर डाला था वो आपको डालना है, हैश, और ये आपका सारा एप्लीकेशन इधर खुल जाता है। तो कोई भी जो आदमी है वो आपका फ़ोन भी ले भी लेता है तो आपको उसको पता ही नहीं चलेगा कि ये एप्लीकेशन जो है वो आपके फ़ोन में इंस्टॉल भी है।